बॉट मॉर्णिंग क्लास, I am your class teacher, this is your English peer, today we learn about one and many, आज हमारा टॉपिक है one or many, one or many आप पहले भी math class में पढ़ चुके हैं, उसको अब हम English में पढ़ेंगे, one means one thing, और many means बहुत सारी things, मतलब बहुत सारी चीजे, one को हम singular number भी कहते हैं, मतलब one thing मतलब singular number, और many things मतलब singular number, ठीक है, one things होगा तो हम इसको singular भी बोल सकते हैं और many things होगा तुम्हें वो singular होगा ठीक है आप जैसे यहाँ पर कितना है one apple है और यहाँ कितने है two apple है तो यह क्या हो गया singular और यह क्या हो गया singular ठीक है न यह one things हो गया many things हो गया तो हम यहाँ इसको बोलेंगे singular और यहां यह कहलाएगा Puler ओके आप देखे आप Singular से हम Puler में Change कैसे करेंगे आप यहां Apple A-P-P-L-E Apple लिखा है जब हम इसको Puler में लिखेंगे या Many Things होगा तब हम कैसे लिखेंगे यहां पर A-P-P-L-E-S Apple क्या पढ़ेंगे Apple अब Next जैसे यह Ball है Ball वन फिंच है और यहां पर कितनी है Two Balls है अब जब हम इसको Singular से Puler में Convert करेंगे तो कैसे लिखेंगे B-A-S-L-L और यह S Ball इसमें आप S लगा देंगे S लगा देने से क्या हो जाएगा यह Simular से Puler नंबर में हो जाएगा One से Many इसको हम लिखेंगे अब यहां देखिए One Cat है One Cat आप यहां पर बहुत सारी Cats है मतलब एक से ज़्यादा है तो इसको हम Simular से Puler नंबर में कनवर्ट करेंगे C-A-T-S Cats यह देखिए यहां फ्लार One Flower है यहां पर Two Flower है यहां फ्लार्स हो गया यहां फ्लार्स हो गया है जैसे Apple Apple Ball Cat Cat फ्लार्स फ्लार्स ठीक है अब जब समझ गया आप लो कि हम One से Manny में कनवर्ट करते हैं तो कैसे लिखते हैं हमारा यहां जो बर्ड है उसके आगे S लग जाता है जैसे Apple है तो Apple में हम S लग जाता है Ball है Ball से S Cat है Cat S लगा दिये तो Cat हो गया फ्लार्स है S लगा दिये फ्लार्स हो गया ठीक है अब हम इसका exercise भी देखें अब देखें यहां लिखा हुआ है Star S-T-A-R Star इसको जब हम Similar से टूलर में Change करेंगे S-T-A-R S Star Doll D-O-L-L Doll D-O-L-L-X Doll मतलब Doll means One Doll और Dolls मिन बहुत सारी गुडिया है Cow C-O-W-S Cow Cow means One Cow और Cow means बहुत सारी Cow एक से ज़्यादा था यह कहा है Parrot Parrot means One Parrot और जब हम इसको H से ज़्यादा Parrot होंगे तो क्या लिखेंगे P-A-R-O-T-S Parrot Orange One Orange है तो यहाँ वो औरंज लिखा हुआ है जब H से ज़्यादा Orange होंगे तो हम कैसे लिखेंगे O-R-A-N-G-E-S Orange ठीक है Ship One Ship One है तो हम Ship लिखेंगे और जब One से ज़्यादा Ship होगी S-S-I-P-S Ship ठीक जब One thing होगा हमारे पास तो वो क्या कहलाथा है Singular और जब One से ज़्यादा चीज़ें होगी तो वो हो जाएगा Spular चीज़े आप जैसे One चीज है उसको जब हम Convert करते है तो यहाँ हम क्या लगा दिये है S तो क्या होगा है यह Apple ठीक जब One thing होगी तो वो क्या कहलाएगी Singular number और जब Many things होगी तो वो क्या कहलाएगी One से ज़्यादा चीज़ें होगी तो वो Spular number में खलाते है Okay Thank you